Hello everyone, this is Himanshu from DEV ADVISORY। और आज हम यहाँ पर Elliott Wave Principle का यूज़ करके आपको जब लॉन्ग टर्म डिसीजन लेना हो तो आप चीज़ों को किस तरह से एनालाइज कर सकते हो उसका case study discuss करेंगे। जो case study हम डिस्कस करने वाले हैं that is of Heromotoco। और हमारा जो trading है आप सबको पता है कि उसमें हम दो कोर स्ट्रेटजीज का यूज़ करते हैं। The first is squeeze, उस पर हमने वेबिनार प्लान किया है, कल के वीडियो में मैंने आपको पूरा उसका डिटेल एक्सप्लेन किया था। And the other setup is Elliott wave, and Elliott wave is one of the most powerful methods to study any market. आप Elliott Wave Principle का यूज़ करके equity market, commodity market, currency market या इवन क्रिप्टो मार्केट को भी एनालाइज कर सकते हो। और जो ब्यूटी है वो ये है, ये जो Elliott Wave Principle है उसको आप शॉर्ट टर्म trading के लिए भी यूज़ कर सकते हो और long term investment decision making के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर हम जो है डिस्कस करने वाले हैं कि long term decision making के लिए किस तरह से आप चीज़ों को एनालाइज करते हो, कर सकते हो यूजिंग Wave Principle. और शॉर्ट टर्म trading के लिए मेरा एक जो पूरा कोर्स मैंने बनाया हुआ है that is called Waves of Wealth, वो कोर्स का नाम है, it is 100% practical course. और उसमें भी क्या है कि ये this entire course is divided into different trade setups. और वहाँ पर जो हमारा एक one of the most favourite trade setup है that is setup one. Setup one basically जो है it is fourth wave का रिट्रेसमेंट होता है और जब फिफ्थ वेव के लिए ट्रेड करते हैं, और ये बहुत ही इजी सेटअप होता है। बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। फोर्थ वेव का रिट्रेसमेंट होता है जब फिफ्थ वेव के लिए ट्रेड करते हैं। मोस्ट रिसेंटली जो हमने डिस्कस किया था that was Sunteck reality, उसमें भी 10 या 15% का मूव आया है। और कभी-कभी मैं ब्लॉग के द्वारा भी आपके साथ जो सेटअप वन बाय है उसके बहुत सारे एग्जाम्पल डिस्कस किए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देखोगे तो हमने डिस्कस किया था एक आईआरबी इंफ्रा, उसमें 30 या 40% का मूव था। फिर मैंने आपके साथ जीएनएफसी डिस्कस किया था, उसमें भी मोर देन 10 टू 15% का मूव था। So the point is setup one जो है वो एक शॉर्ट टर्म decision making के लिए होता है। अगर आपको शॉर्ट टर्म trading डिसीजन लेना है राइट, तो उसको आप यूज़ कर सकते हो। और the beauty of this setup one is it can be traded across all time frame. कोई भी टाइम फ्रेम में आप ट्रेड कर सकते हो, बी it daily, weekly या तो 75 मिनट, 60 मिनट या तो 15 मिनट। और बहुत सारे case studies हैं, जैसे मैंने आपके साथ जो ओपनली डिस्कस किए थे वो है, अभी हमने जो एक मैंने आपके साथ डिस्कस किया था सेंचुरी एंका का, आप सबको ध्यान होगा कि सेंचुरी एंका हमने जो एक यूट्यूब वीडियो है उसमें डिस्कस किया था and it was setup one buy on a weekly time frame. यहाँ पर देखिए कि ये वीकली में सेटअप वन बाय था, that means कि फोर्थ वेव का रिट्रेसमेंट था और फिफ्थ वेव के लिए हमने ट्रेड किया था। फिर रिसेंटली हमने जो कवर किया था that was Asahi India Glass, that was based on a daily time frame. यहाँ पर देखिए, और ये जब वेव फोर के अंदर ट्रायंगल होता है तो ये सेटअप बहुत ही पावरफुल हो जाता है। और ये चीज़ मैंने आपको भी एक्सप्लेन करने का ट्राई किया है, यहाँ पर मैंने पूरा ब्लॉग लिखा हुआ है कि ट्रायंगल की जो पैटर्न है वो मोस्ट एक्यूरेट पैटर्न क्यों है। तो ये ब्लॉग भी पढ़ोगे तो उसमें भी बहुत सारे सेटअप के एग्जाम्पल है। और रिसेंटली हमने असाही इंडिया का एक ट्रेड लिया था, उसमें भी 15-20 परसेंट का मूव था। Then we had covered SBI life insurance using setup one buy. यहाँ पर देखिए कि इसमें भी ट्रायंगल सॉर्ट ऑफ पैटर्न थी और यहाँ पर बहुत ही अच्छा मूव मिला था। Then we had covered UPL also. यहाँ पर आप देखोगे कि यूपीएल, ये बहुत ही रिसेंट एग्जांपल्स मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। So the point I am trying to make is कि ये जो सेटअप वन है it is basically for short term trading decision. That means कि शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए आप उसका यूज कर सकते हो। बट द ब्यूटी, जैसे मैंने बताया Wave Principle की, कि आप उसको long term investment decision making के लिए भी यूज कर सकते हो। तो अब long term investment decision making के लिए यूज करना है तो किस तरह से आप चीज़ों को एनालाइज कर सकते हो वो समझते हैं। तो सबसे पहले आपको Wave Principle का थोड़ा बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है, अदरवाइज फिर क्या है कि मैं चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा तो आप उसके साथ रिलेट नहीं कर पाओगे। तो एक जो बेसिक Elliott Wave थियरी है वो मैं आपको यहाँ पर सिंपल एक मतलब वर्ड्स में एक्सप्लेन करने का ट्राई करता हूँ, so that you will be able to relate. फिर मैं जो case study डिस्कस करूँगा। सो Wave Principle की जो थियरी है it is divided into two waves, basically two waves में डिवाइडेड है। The first is impulse and the other is correction. So जो लार्जर या तो डोमिनेंट ट्रेंड होता है उसकी दिशा में जो मूव आता है उसको हम बोलते हैं इंपल्स मूव, और जो लार्जर या तो डोमिनेंट ट्रेंड है उसके अगेंस्ट में जो मूव होता है उसको हम बोलते हैं corrective move. Now impulse move is always consist of five waves. Impulse हमेशा पांच वेव में बना हुआ होता है और करेक्टिव मूव जो होता है it always consist, sorry not always, there are different types of correction, sorry, usually corrective move जो है वो थ्री सब वेव्स में बना हुआ होता है और एक बेसिक करेक्टिव पैटर्न होती है उसको हम बोलते हैं A B C. There are different types of correction. यहाँ पे जो मैंने लेबल किया है that is W X Y Z. तो ये कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं, उसमें हम नहीं जाते। सो अब आपको पता चल गया होगा कि इम्पल्स जो है पांच सब वेव्स में होता है और इम्पल्स किसको बोलते हैं, जो डोमिनेंट ट्रेंड है उसकी दिशा में जो मूव होता है उसको इम्पल्स बोलते हैं। जो डोमिनेंट ट्रेंड है उसके अगेंस्ट में जो मूव जो मूव होता है उसको हम बोलते हैं करेक्टिव मूव। और corrective move usually basic corrective pattern की हम बात कर रहे हैं वो तीन सब वेव्स में होती है जिसको हम लेबल करते हैं ए बी सी। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखते हैं कि इस तरह से हम फॉर एग्जाम्पल कोई मूव है कि one two three four and five.
सो, यहाँ पर आप देखिए कि जो डोमिनेंट ट्रेंड है इट इज़ अप. तो यहाँ पर डोमिनेंट ट्रेंड की दिशा में जितने भी मूव है उसको हम बोलेंगे इंपल्स मूव। तो यहाँ पर देखिए one three and five these are impulse move. Dominant trend की अगेंस्ट में जो मूव है two and four these are corrective move. तो यहाँ पर वेव का फ्रैक्टल नेचर होता है, तो ये वेव वन इंपल्स है तो उसमें भी पांच सब वेव्स हमेशा होने चाहिए। तो ये वेव वन भी जो बनेगा वो भी वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से कंप्लीट होगा और ये फिर वेव वन का बनेगा। फिर ये थ्री इज ऑलवेज इम्पल्सिव, तो उसमें भी इस तरह से पांच सब वेव्स हो गए। फिफ्थ इज ऑलवेज इम्पल्सिव, तो उसमें भी इस तरह से पांच सब वेव्स होने चाहिए। और यहाँ पर हमने जो देखा कि two and four is corrective, तो बेसिक करेक्टिव पैटर्न जो होती है वो इस तरह से होती है जिसको हम लेबल करते हैं ए बी एंड सी। तो जो टू वेव टू है वो ए बी सी से हम लेबल करेंगे और ये थ्री वेव्स में बना हुआ होना चाहिए ए बी सी इस तरह से, राइट। जो फोर्थ बनेगा वो भी इस तरह से बनेगा ए बी सी करके। और फिर यहाँ पर ये जो फिफ्थ वेव कंप्लीट होता है, दैट मीन्स कि वेव का जो फ्रैक्टल नेचर है, जैसे मैंने बताया कि ये एक मूव आया है लेट से डेली के अंदर, तो ये वीकली के अंदर क्या हुआ, एक इंपल्स मूव कंप्लीट हुआ, ऐसा हम कह सकते हैं। अगर 60 मिनट में वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह का एक मूव देखा है, दैट मीन्स कि डेली के अंदर वो एक पूरा एक ही वेव होगा, राइट। और यहाँ पर ये जो है इसको बोलते हैं ये कंप्लीट इंपल्स हुआ, और एक जो इंपल्स कंप्लीट होता है उसको पूरा एक करेक्शन जो आता है वो करेक्ट करता है, जिसको हम लेबल करते हैं ए बी एंड सी इस तरह से, राइट। तो यहाँ पर डोमिनेंट ट्रेंड अप था, तो ये जो पूरा one two three four five this is called a bull cycle, और with in this bull cycle ये जो पांच वेव कंप्लीट होने के बाद ये जो करेक्शन आता है उसको हम बोलते हैं बेयर साइकिल, राइट। और यहाँ पर ये जो करेक्शन आता है वो यूजुअली क्या होता है कि प्रीवियस टू करेक्शन, ये वेव टू एंड वेव फोर जो है उससे प्राइस एंड टाइम वाइज बड़ा होता है, बिकॉज ये जो वेव टू है वो वेव वन को ही करेक्ट करता है, वेव फोर जो है वो वेव थ्री को ही करेक्ट करता है। बट पांच वेव कंप्लीट होने के बाद जो करेक्शन आता है एबीसी, वो ये जो पूरा इंपल्स है यहाँ से जीरो से लेके यहाँ पर देखिए कि जीरो से लेके फिफ्थ तक ये पूरे इंपल्स को करेक्ट करता है। सो यूजुअली ये प्राइस एंड टाइम वाइज बड़ा करेक्शन होता है। सो, जैसे मैंने बताया कि वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह का मूव आपने देखा तो ये एक इंपल्स हुआ हायर डिग्री का, और ये ए बी सी तो ये इंपल्स करेक्टिव मूव हुआ हायर डिग्री का। तो ये वेव वन भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है या फाइव भी हो सकता है, और this could be wave two और wave four of a higher degree. So ये एक बेसिक आपको अब पता चल गया कि Wave Principle क्या है, ये एक बेसिक थियरी मैंने एक्सप्लेन की है। अब हम जो case study डिस्कस करने वाले हैं heromotoco, तो उससे पहले जो एक case study हमने लिया था, दैट मीन्स कि long term investment decision making हमने किया था, that was of a Schaeffler India. तो वो मैं एक्सप्लेन करता हूँ, फिर क्या है कि चीज़ें आपके लिए समझने में बहुत ही आसान हो जाएगी।
तो स्कैफलर इंडिया में यहाँ पर देखिए कि वीकली टाइम फ्रेम का ये चार्ट है और यहाँ पर आप देखोगे ये जो एडवांस था यहाँ से ये ज़ीरो पॉइंट है, यहाँ से ज़ीरो से लेके ये फिफ्थ तक, सो ये one two three four and five. So ये क्या हुआ, कोई भी एक हायर डिग्री का, ये वीकली है तो मंथली का वेव वन हुआ और फिर आप देखोगे यहाँ पर ये जो करेक्शन था ए बी सी करके थ्री लेग्स में था और यहाँ पर ये जो करेक्शन है वो कहाँ तक कन्फाइन था उसको हम देखते हैं कि ये जो पूरा करेक्शन था it was confine around fifty percent. तो यहाँ पर क्या हुआ था कि ये एक पूरा इम्पल्स कंप्लीट हुआ of a higher degree and this was a corrective move. तो इम्पल्स, करेक्शन एंड इम्पल्स, ये एक बेसिक रिदम होती है, राइट। तो यहाँ पर देखिए कि वीकली की टाइम फ्रेम में ये जो मेरे कोर्स के सब्सक्राइबर है उनके साथ ये चार्ट मैंने डिस्कस किया था कि यहाँ से फिर क्या है कि एक बहुत बड़ा रिवर्सल आ सकता है। That means कि ये investment के लिए बहुत ही अच्छा स्टॉक हो गया है बिकॉज ये जो करेक्शन था it was confine around fifty percent. तो ये क्या था, सिंपल वेव वन था, one two three four five करके हाई डिग्री का वेव वन था, A B C high degree का वेव टू था और यहाँ पर अब नेक्स्ट इंपल्स आने वाला है जो थर्ड वेव रह सकता है एंड थर्ड जो है it is one of the strongest impulse. और ये जो case study हमने डिस्कस किया था that was around thirty eight hundred या थर्टी नाइन हंड्रेड के आसपास डिस्कस किया था और बीच में भी जब ये हाई को क्रॉस किया था, यहाँ पर ये जो हाई है अराउंड सिक्स थाउजेंड, उस टाइम पे यूट्यूब वीडियो में भी मैंने बताया था कि ये जो है उसमें मिनिमम हम हंड्रेड परसेंट का मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जो थर्ड वेव है नॉर्मल एक्सटेंशन one point six one eight, one point seven five होता है, बट हम हंड्रेड परसेंट का एक मिनिमम एक्सपेक्टेशन भी ले तो यहाँ पर देखिए कि जो हंड्रेड परसेंट का एक्सपेक्टेशन आ रहा था that was around nine thousand और वो हमारा जो नाइन थाउजेंड के आसपास का जो एक्सपेक्टेशन था उसको यहाँ पर हिट किया, स्टॉक ने यहाँ पर नाइन्टी सेवन हंड्रेड का हाई बनाया है। सो, ये थर्ड वेव मटेरियलाइज हुआ। तो आप देखिए कि इस तरह से आप मतलब एक low risk entry point identify करके long term investment decision ले सकते हो यूजिंग Wave Principle. अब हम यहाँ पर जो डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करने वाले Heromotoco. और यहाँ पर देखिए कि कॉन्फिडेंस दूसरा इसलिए भी आया था कि ये जो सी वेव है, सी इज ऑलवेज इम्पल्सिव, उसमें भी देखिए पांच सब वेव्स बहुत ही क्लियर थे, one two three four and five, और ये पूरा करेक्शन फिफ्टी परसेंट के आसपास था। So this was a high probability trade setup. अगर आपको थोड़ा बहुत पता हो तो आपको पता चल जाएगा कि ये हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड सेटअप किसको बोलते हैं, लो प्रोबेबिलिटी ट्रेड सेटअप किसको बोलते हैं। एनीवेज, अब जो हम डिस्कस करने वाले हैं that is Hero MotoCorp. यहाँ पर ये जो चार्ट है अब वीकली का, उसमें भी हमें देखिए कि इसी तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है और यहाँ पर ये वन टू थ्री फोर फाइव, तो that means कि ये क्या हुआ, यहाँ पर कोई भी एक हायर डिग्री का एक इम्पल्सिव मूव है और यहाँ पर ये A B and C, this is the corrective move. और यहाँ पर देखिए ये लग रहा है जिगजैग स्ट्रक्चर है। Zigzag is a five three five structure. ये वीकली का चार्ट है। इसके मतलब सब वेव्स देखने हो तो हम लोअर डिग्री में जा सकते हैं। दैट मीन्स कि डेली में जाके हम यहाँ पर चीज़ों को डिटेल में भी एनालाइज कर सकते हैं। और आप देखिए कि ये जो वेव ए था it was very sharp and the, और वेव ए में जो डिक्लाइन था it was in five waves. अगर मुझे उसको लेबल करना है तो हम इस तरह से लेबल कर सकते हैं कि one two three four and five, इस तरह से ये लाइंस में रिमूव कर देता हूँ तो थोड़ा इजी हो जाएगा। तो इस तरह से ये वेव ए बना। This is a zigzag structure, it's a five three five structure. That means कि ए के अंदर पांच सब वेव्स होते हैं, फिर बी के अंदर ए बी सी तीन सब वेव्स होते हैं, और यहाँ पर आप देखोगे सी इज ऑलवेज इम्पल्सिव, उसके अंदर हमेशा पांच सब वेव्स ही होते हैं। तो यहाँ पर हम सी को देखें तो आप देखें कि यहाँ पर ये वन टू ये थ्री फोर एंड फाइव, इस तरह से ये जो है वेव सी कंप्लीट हुआ है। सो फाइव थ्री फाइव स्ट्रक्चर यहाँ पर कंप्लीट हो गया हो ऐसा लग रहा है। और यूजुअली जब जिगजैग होता है, ये करेक्टिव पैटर्न जैसे मैंने बताया कि जिगजैग है, it is a very sharp correction. तो जिगजैग के अंदर वेव सी जो है उसका नॉर्मल जो एक्सटेंशन लेवल होता है वो हंड्रेड परसेंट ऑफ वेव ए होता है। बट जब वेव ए बहुत ही शार्प होता है, यहाँ पर देखिए कि वेव ए जो है इट इज़ वेरी शार्प, तो यहाँ पर फिर क्या होता है कि वेव सी जो है वो यूजुअली पॉइंट फाइव या पॉइंट सिक्स वन एट के आसपास टर्मिनेट हो सकता है। और अगर ऐसा हुआ तो वो जो सेटअप होता है वो बहुत ही मतलब एक पावरफुल सेटअप है ऐसा हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि वेव सी जो है वो कहाँ तक एक्सटेंड हुआ है। तो what we will do, we will use extension tool. यहाँ पर मैं एक्सटेंशन टूल का यूज कर रहा हूँ। सो ज़ीरो टू ए और माइनस बी करते हैं यहाँ पर। तो आप देखिए कि एग्जैक्टली पॉइंट सिक्स वन एट के आसपास ये जो वेव सी है वो यहाँ टर्मिनेट हुआ हो ऐसा लग रहा है। तो अब मैं इसको वापस वीकली टाइम फ्रेम करता हूँ यहाँ पर। तो आप देखिए कि अब क्या हुआ है यहाँ पर कि ये जो वन टू थ्री फोर फाइव करके ये फाइव वेव्स में जो एडवांस है पहले, ये जो वेव्स है सब वेव्स करेक्टिव पैटर्न के वो मैं रिमूव कर देता हूँ सो दैट आपको कंफ्यूजन ना रहे। तो यहाँ पर ये वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पर हम देखें तो ये wave one of a high degree हुआ, और जिस तरह से ये पूरा करेक्शन है वो हम देखें उसका रिट्रेसमेंट यहाँ पर, तो आप देखें कि ये जो पूरा रिट्रेसमेंट है वो जो है पॉइंट सिक्स वन एट के आसपास टर्मिनेट हुआ हो ऐसा लग रहा है। और पॉइंट सिक्स वन एट उसको हम one point six one eight, point six one eight, ये एक गोल्डन रेशियो है ऐसा हम कहते हैं Elliott Wave के अंदर। तो यहाँ पर चांसेस आर वेरी हाई कि ये वेव वन है, ये वेव टू है और अब यहाँ से थर्ड वेव स्टार्ट हो सकता है of a higher degree, that is the point. So अब आपको heromotoco के अंदर इन्वेस्ट करना है तो दिस इज सिंपल। यहाँ पर आपके पास इनवैलिडेशन पॉइंट है टू थ्री वन जीरो और ये बाय और सेल के लिए मैं आपको नहीं सजेस्ट कर रहा हूँ, right. This is an educational video के Wave Principle का यूज़ करके आप लॉन्ग टर्म investment डिसीजन कैसे ले सकते हो। तो हमारी जो एनालिसिस कब गलत हो जाएगी, अगर टू थ्री वन जीरो को उसने ब्रेक कर दिया तो ये जो पूरा एनालिसिस है वो गलत साबित हो जाएगा। और यहाँ पर अब हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगर ये थर्ड वेव है तो मिनिमम हंड्रेड परसेंट या तो वन पॉइंट सिक्स वन एट का लेवल हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखो कि जो हंड्रेड परसेंट का जो लेवल आ रहा है दैट इज़ अराउंड फोर्टी फोर हंड्रेड। और हम ऐसा दूसरा ऑल्टरनेट वेव काउंट्स ले, कोई ये बोल सकता है कि भाई ये इम्पल्स मूव है, ये करेक्टिव मूव हो सकता है, yes this is possible, but these are my preferred wave counts. ये जो है प्रीफर्ड वेव काउंट, अगर ऑल्टरनेट वेव काउंट्स भी आपको डेवलप करना है you can develop another thesis. और यहाँ पर हम देखें, लेट अस एज्यूम कि ये करेक्टिव मूव है। अब तक हमने क्या एज्यूम किया कि ये जो मूव है one two three four five, this is an impulsive move और ये करेक्टिव मूव है। But now we are assuming, we are assuming कि ये जो है इट इज इम्पल्सिव मूव और ये इम्पल्स को उसने करेक्ट किया है, राइट, नो इश्यू। तो हमने देखा था कि करेक्टिव मूव जो होती है वो किस किस तरह से होता है, थ्री सब वेव्स में होता है, जिसको हम लेबल करते हैं ए बी सी। तो ये जो फर्स्ट फाइव वेव एडवांस है ये वेव ए हो सकता है, दिस इज बी. तो यहाँ से हमारा जो अल्टरनेट वेव काउंट है वो भी यही सजेस्ट कर रहा है कि सी के लिए ऊपर जा सकता है, that is the point. So आपका प्रीफर्ड वेव काउंट ये है कि this is an impulsive move, this is a corrective move, right. और यहाँ से अब क्या है कि नेक्स्ट इंपल्स स्टार्ट हो सकता है। दूसरा है जो वेव काउंट हमने लिया कि ये जो है impulse move, this is corrective, तो this is a zigzag structure. If this is a zigzag structure five three five कि ये ए है बी है तो सी के लिए ऊपर जाएगा। और जिगजैग के अंदर वेव बी जो होता है उसका जो रिट्रेसमेंट होता है वो नॉर्मली पॉइंट सिक्स वन एट से ज़्यादा नहीं होता है। तो हम ऐसा एज्यूम करें कि ये ए है, राइट, वन नहीं है, that means it is not an impulsive move, और ये बी है तो यहाँ से सी के लिए ऊपर जाएगा तो भी हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट ऑफ वेव ए, तो करेक्टिव मूव है तो भी यहाँ से हंड्रेड परसेंट का मूव एक्सपेक्ट कर सकते हो। और बेयर मिनिमम एक्सपेक्टेशन रखे कि पॉइंट सिक्स वन एट या तो पॉइंट सेवन एट सिक्स का भी हम एक्सपेक्टेशन रखें तो थर्टी सिक्स हंड्रेड से लेके फोर थाउजेंड के आसपास जाने की प्रोबेबिलिटी लग रही है। तो यहाँ पर हमने जिस तरह से एनालाइज किया कि इम्पल्स मूव है ये ये फर्स्ट फाइव वेव एडवांस जो है it is an impulsive move. तो यहाँ से थर्ड वेव स्टार्ट हो सकता है बिकॉज ये वेव टू कंप्लीट हो गया वैसा लग रहा है। And if we are assuming कि ये इम्पल्स है और ये वेव ए है बी है, तो ये सी के लिए भी ऊपर जा सकता है। So both the wave counts are suggesting कि यहाँ से अब ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है और यहाँ से जो मूव आएगा वो काफ़ी स्ट्रांग रह सकता है। And simple now we have a invalidation point 2310। अगर इसने यहाँ पर ये 2310 को ब्रेक कर दिया तो फिर क्या है कि ये जो पूरी एनालिसिस है वो गलत साबित हो जाएगी। तो आपके पास देखिए कि अभी जो है हमारे पास ये जो लेवल है that is around 2700, hardly 400 rupees के आसपास का जो है वो स्टॉप लॉस है। और यहाँ से जो हमारी एक्सपेक्टेशन है वो क्या है कि एटलीस्ट यहाँ से हम हज़ार या पंद्रह सौ रुपये का मूव कैप्चर करें। तो इस तरह से Elliott Wave Principle का यूज़ करके आप लो रिस्क का एंट्री पॉइंट आइडेंटिफाई कर सकते हो, या तो जो आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है उसको भी काफ़ी मतलब बूस्टअप कर सकते हो। सो आई होप फ्रेंड्स कि ये जो चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस की है it will definitely help you in your trading. Thank you.